आज हम करेंगे on the face of it chapter का सेकंड पार्ट। और अगर आपने इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो पहले वो देख लो, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। फर्स्ट पार्ट में मैंने बताया था कि किस तरह से मिस्टर लैम डेरी के साथ बात करते हैं और उसे काफ़ी कुछ समझाते भी हैं, और लास्ट में डेरी उन्हें ये कहकर चला जाता है कि वो वापस आएगा। वो इस चैप्टर का फर्स्ट सीन था और अब हम इस चैप्टर के सेकंड सीन को देखेंगे जिसमें डेरी अपने घर पहुंच जाता है। तो जब डेरी अपने घर जाकर अपनी मोम को मिस्टर लैम के बारे में बताता है तो उसकी मोम कहती है कि मैं उस आदमी को जानती हूँ और मैंने उसके बारे में सुना है कि वो एक सही आदमी नहीं है और लोगों ने तो मुझे वॉर्न भी किया है कि हमें उस आदमी से दूर ही रहना है और तुम आज के बाद उस इंसान के पास कभी नहीं जाओगे। फिर डैरी अपनी मदर से कहता है कि वो तो सिर्फ एक बूढ़ा आदमी है जिसका पैर टिन का है और वहाँ पर तो एक गार्डन भी है और मैं भी वहाँ पर जाना चाहता हूँ, मुझे वहाँ जाकर चीज़ों को देखना है और सुनना है। इसके बाद डैरी की मदर उसे कहती है कि तुम्हें वहाँ जाने की कोई ज़रूरत नहीं है और ऐसा क्या है जो तुम्हें वहाँ जाकर सुनना है। तो डैरी कहता है कि वो वहाँ पर जाकर मधुमक्खियों की आवाज़ें सुनेगा और मिस्टर लैम से बात करेगा जो कि उसकी लाइफ को बहुत मैटर करती है। तो डैरी की मदर उसे कहती है कि तुम घर पर ही रहो और यहाँ रहकर जो सोचना है सोचो। तो डैरी बोलता है कि ये जगह उसे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, इसलिए वो वहाँ जाना चाहता है। फिर उसकी मदर कहती है कि तुम्हें ये जगह तुम्हारे बर्न फेस के कारण ही बुरी लगती है और इसके कारण दिनों दिन तुम्हारी नफ़रतें बढ़ती ही जा रही हैं, लेकिन इसमें तुम्हारी भी कोई गलती नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें माफ़ करती हूँ। तो डैरी कहता है कि उसे कोई परवाह नहीं है कि वो कैसा दिखता है और इस सब का उसकी लाइफ में कोई इम्पोर्टेंस भी नहीं है। डैरी की इस बात से हमें पता चलता है कि अब उसके माइंड में पॉजिटिविटी आने लगी है और मिस्टर लैम की बातों का उस पर असर हुआ है। इसके बाद डैरी कहता है कि अब मैं मिस्टर लैम के पास वापस जा रहा हूँ क्योंकि मुझे उनकी क्रैब एप्पल्स तोड़ने में हेल्प करनी है और वहाँ पर चीज़ों को देखना और सुनना भी है। फिर उसकी मॉम कहती है कि तुम रुक जाओ, लेकिन डैरी कहता है नहीं नहीं, अगर मैं अब वहाँ पर नहीं गया तो फिर मैं इस दुनिया में कहीं नहीं जा पाऊँगा। ऐसा कहकर डैरी ज़ोर से दरवाज़ा बंद करता हुआ भाग जाता है। इसके बाद इस चैप्टर का सीन थ्री शुरू होता है जिसमें डैरी गार्डन में वापस पहुंच जाता है। जैसे ही डैरी गार्डन का गेट खोलता है तो वहां पर एक तेज़ आवाज़ आती है जो कि मिस्टर लैम के सीढ़ी से गिरने की थी। फिर डैरी जल्दी से मिस्टर लैम के पास जाता है और देखता है कि वो अब नहीं रहे। डैरी बोलता है मिस्टर लैम मैं आ गया और मैंने अपना वादा पूरा किया।
तो यहीं पर ख़त्म होता है हमारा ये chapter on the face of it. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना और कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपकी Boards की तैयारी कैसी चल रही है। और अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई डाउट हो तो वो भी बताना, मैं उस पर अलग से एक वीडियो बना दूंगा।